आज हम देखेंगे रूपांतरित भूमिगत तने मॉडिफाइड अंडरग्राउंड स्टेम्स इसमें सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है, इसके कुछ जो है प्रकार होते हैं, उसमें सबसे पहला हम देखेंगे प्रकंद राइजोम अब इसमें देखिए आप राइजोम अदरक, इसका अच्छा उदाहरण है, और अभी ये चूँकि नवंबर माह में सारी चीजें मिल जाती है, इसलिए मैं आपको इसका प्रत्यक्ष उदाहरण बता रही हूँ। अदरक जो होता है वो कैसा बढ़ता है और अदरक में क्या दिखाई देता है, ये क्षैतिज दिशा में बढ़ते हैं, क्षैतिज है ना, वर्टिकल नहीं होते हैं और क्षैतिज होते हैं ये। अब इसमें देखिए आप, ये यहाँ पर आपको जड़ें दिखाई दे रही है, अपस्थानिक जड़ें, ये अपस्थानिक जड़ें हैं। उसके बाद में इसमें आपको स्केल्स, ये देखिए आप शल्क दिखाई दे रहे हैं, ये स्केल्स दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद में आपको नोड और इंटरनोड स्पष्ट दिखाई देते हैं। ये देखिए, ये नोड, ये नोड, इन दोनों नोड के बीच का स्थान होता है इंटरनोड, है ना, तो ये भी स्पष्ट दिखाई दे रहा है। इसके अलावा इसमें आपको ये कलिकाएँ दिखाई दे रही है, यहाँ पे ये कलिकाएँ दिखाई दे रही है, बट दिखाई दे रही है, इधर भी कलिकाएँ दिखाई दे रही है। तो ये अदरक जो है ये प्रकंद का बहुत अच्छा उदाहरण है और ये भूमि में कौन सी दिशा में बढ़ता है, क्षैतिज दिशा में बढ़ता है। इसमें नोड और इंटरनोड स्पष्ट दिखाई देते हैं। इसके बाद में बात करेंगे हम घनकंद की। घनकंद मतलब कॉर्न। अब घनकंद, घनकंद का मतलब ये होता है कि इसका शरीर गठीला होता है। जैसे अदरक में आप कैसा देख रहे हैं, आड़ा तिरछा दिखाई दे रहा है आपको, बीच बीच में से जॉइंट दिख रहे हैं। अरबी जो होती है जनरली कैसी होती है, घनकंद जो होता है उसका शरीर पूरा गठीला होता है। इसमें भी यहाँ पर ये जो है, इसमें ये यहाँ पे नोड इंटरनोड स्पष्ट दिखाई देते हैं। ये नोड नोड है ना, बीच का स्थान जो होता है इनका इंटरनोड होता है। इसमें भी आपको यहाँ पर स्केली लीव्स दिखाई देंगे। ये देखिए आप बिल्कुल शल्क पत्र स्पष्ट दिखाई दे रहे हैं, ये शल्क पत्र है यहाँ पर भी, तो इसमें भी शल्क पत्र दिखाई देते हैं। ये न्यू बर्ड है, ये देखिए ये ओल्ड है और ये न्यू बर्ड है, तो ये पूरा जो ये वाला कॉर्न ओल्ड हो गया और इसमें नई कलिका यहाँ पर निकल रही है। तो ये घनकंद का बहुत अच्छा उदाहरण है। अब अरवी ही है जो यहाँ पर, ये उसका उदाहरण जिमीकंद भी होता है। जिमीकंद भी आप लोगों ने देखा होगा, यहाँ पर मेरे पास अभी अरवी थी तो ये मैंने आपको दिखाई। उसके बाद हम बात करते हैं कंद की। अब ये सारे तने जो आप देख रहे हैं ये तनों के रूपांतरण है, और क्यों कर रहे हैं ये, भोजन संग्रह के लिए। अदरक ने भी भोजन का संग्रह किया, अरवी ने भी भोजन का संग्रह किया। और देखिए आलू, ये कंद है, है ना, ट्यूबर, ये इसकी विशेषता होती है कि गोलाकार होता है। और मेरा अभी बनाने बताने का उद्देश्य ये है कि आप देखिए आपको इसमें जर्मिनेशन, अंकुरण कितना अच्छा दिखाई दे रहा है। ये यहाँ पे देखिए आप, इसमें ये अंकुरण दिखाई दे रहा है आपको बहुत अच्छे से, है ना। यहाँ पर आप देखिए ये अंकुरण दिखाई दे रहा है, ये इसमें बहुत अच्छे से अंकुरण दिखाई दे रहा है। आलू में क्या होता है इसमें कि ये लगभग गोलाकार होते हैं, अंतिम सिरों के फूलने से बनते हैं। और इनमें क्या होता है कि सबसे ज्यादा विशेषता इसकी होती है कि जहां जहां आँखें होती है, आप देखिए कितनी जगह से अंकुरित हुआ। यहाँ इसकी आँखें थी अक्षी, यहाँ अंकुरित हुआ, यहाँ आँखें थी, यहाँ अंकुरित हुआ, यहाँ आँखें थी, यहाँ अंकुरित हुआ, यहाँ पे। अब आप यदि मिट्टी में बोना चाहें, घर पे भी आप इसको बहुत अच्छे से बो सकते हैं गमलों में, तो आप इसमें जहां जहां आंखें वहां से इसके टुकड़े काट कर यदि आप इसको लगाएंगे तो आप जितने टुकड़े लगाएंगे उतने आलू आपको प्राप्त होंगे। या आप चाहें तो पूरी तरह से जो है इस आलू को भी इस तरह से आंखें होना चाहिए बस आपकी वहां पर, उसमें यदि आंखें होगी और ये अंकुरित करी हुई होगी तो आपको जो है बहुत अच्छे से आलू की फसल प्राप्त हो सकती है। अभी नवंबर माह में सब अंकुरण की स्थिति में है तो आप इसमें जो है बहुत अच्छे से फसल को प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद है शल्ककंद। शल्ककंद को बल्ब कहते हैं। अब शल्ककंद इसमें भी आप देखिए एक होता है ट्यूनिकेटेड, कंचुकित। ट्यूनिकेटेड का मतलब ये होता है कि इसमें क्या होता है कि इसमें शल्क पत्र एक दूसरे को पूर्ण रूप से ढके हुए संकेंद्रित होते हैं। देखिए आप कि संकेंद्रित कैसे, पूरे प्याज के छिलकों ने एक दूसरे को ढका हुआ है। ये प्याज का छिलका इसने इसको ढका, फिर दूसरे ने इसको ढका, पूरा ढका हुआ है। और इसमें भी देखिए आप ये अंकुरण हो रहा है। इसको भी यदि आप बो देंगे तो इसमें बीज से भी बोया जाता है, ये बीज प्याज जो है, तो इसमें आप देखिए प्याज के बीज मिलते हैं। अब इसमें आप देखिए अंकुरण का समय है ये, तो इसलिए यहाँ से पत्ते निकलना शुरू हो गए। यहाँ इसकी रूट्स होती है और ये कहलाता है ट्यूनिकेटेड बल्ब, कंचुकित जो है शल्ककंद है ये। और ये कंचुकित, ये दूसरा वाला जो है वो है शल्की। प्याज और लहसुन में ये अंतर है कि वो ट्यूनिकेटेड था, मतलब पूरा एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक है ना, संकेंद्रित। और ये संकेंद्रित नहीं होता। इसमें तो आपने देखा होगा लहसुन में तो केवल ऊपर छिलके दिखाई देते हैं हमको, ये ऊपर छिलके दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा इसमें क्या होता है, क्योंकि ये संकेंद्रित नहीं है, अर्थात एक दूसरे को ये ढकते नहीं है। प्याज में क्या होता है, एक दूसरे को पूरा ढकता है और लहसुन एक दूसरे को नहीं ढकती है। इसमें जो क्या होगा, इसमें सूखा और झिल्ली के समान कोई शल्क पत्र भी नहीं होता। इसका उदाहरण लिली भी होता है। तो इसमें तो अलग अलग ये यहाँ पर कलियां पाई जाती है और इनके ऊपर एक कॉमन छिलका होता है। तो ये आपको जो बताने का उद्देश्य लाइव एग्जाम्पल ये है कि तने भोज्य पदार्थ अपने शरीर में भोज्य पदार्थों के संग्रहण के लिए जो रूपांतरण करते हैं उसके प्रकार हैं प्रकंद, घनकंद, कंद, कंचुक और शल्क कंद, और शल्क कंद के ये दोनों प्रकार। तो इस तरह से जो है आप इसको याद कीजिए।